एक अस्सलाम आलेकूम अध मुम्ताज रेसिपी में मुम्ताज के किछन में क्या बन रहे आज में चिकन सूप बनाना बता रही हूं इसके लिए मैंने आधा केजी या आधा किलो चिकन लिए इस तरीके का बोल वाला लेंगे आप तो इसका सुप जाधा अच्छा बनता है बारी कटी आप देख सकते कुट मीरे काली मिरीज का पाउडर है यह भी हमको गार्णीश के लिए लगेगा और साबित गरम मसाला दो इलाइची है चोटी चार काली चार जो है तो लॉंग है दो तिन चोटी सी इस्टिक दालचीनी की है आठ डस काली मिरीज है चिकन क्यूब ली हूँ अब देख सकते एक चिकन क्यूब दो छोटे तेज पतता है मसाले चिकन सूप के लिए मैंने ली हूँ लसन अद्रका पेस्ट है आधा आधा चमच है साबित दनिया आधा चमच से भी कम जीरा आधा चमच से भी कम सौप और अजवाइन तो और आधे से भी कम है एक मीडियम प्यास आप देख सकते एक मीडियम प्यास नमक हजबे जरूवत आप लेंगे क्यूंकि चिकन क्यूब जो हम डाल रहे हैं इसमें भी नमक होता है और हरी मिर्च बनाने के लिए तकरीबन छे से आठ गिलास आपको पानी लेना होगा एक बरतन में तकरीबन आठ गिलास आपने पानी डालना है इतना ही पानी साथ गिलाज बहुत हो गया इसको हम गरम करने के लिए रख देंगे एक जोश आने देंगे हम इसे पानी में अच्छा जोश आ गया है अब इसमें हम सब चिकन डाल देंगे जिकन धोकर कभी भी ऐसी कोई चीज बनाए चिकन धोकर थोड़ी देर के लिए उसको साइट में रख देंगे जिससे क्या होगा उसमें पानी होता है वो थोड़ा और अच्छे से निकल जाता है विद गरम मसाला प्यास, हरीमिट, लसन अद्रका पेस्ट, धनिया, जीरा, सौप, अजवाइन, नमक और हल्दी ये सब चीजे इसमें डाल देंगे अभी इसको हम तक्रीबन 15-20 मिनिट के लिए बिलकुल धीमी आज पर पकने रख देंगे माशाल्ला 20 मिनिट हो गया है, इसको पकते वे, मैं बराफ़र टाइम देखकर बना रही हूं, तक्रीबन 20 मिनिट देखें, प्यास भी बहुत अच्छे से गुल गई है, चिकन भी देखो, सब हड़ी अलग हो गया है, ये देखें आप अच्छे से डियाद पर पकाने है, अब हम कैस बन करतेंगे, इस चिकन को हम अच्छे से चान लेगे, चिकन को हम चान लेगे, बहुत हाथ सम लिखिए, इस तरीके से आप ने इसको हलके हाज से थोड़ा प्रेज करतें कि और अच्छे से इसका जूज निकल जाए अभी सूप को हम वापस इस पतेली में डाल देंगे वे चिकन जो मैंने अलग प्लेट में निकाली थी इसको हम डाल देंगे समाल कर अलका सहिए देखे पक रहा है अब इसको हम गैस बन करतें कि यार जब आप किसी को इसको पेश करना हो प्रेजनटेशन है उसवक, आप इसमें थोड़ी सी काली मिरिच का पाईटर डाल दें थोड़ी सी कोत्मी, कोत्मी मैंने इसलिए पूरे सूप में नहीं डाली क्योंकि फिर ये काली हो जाती है, जब हम किसी को दे रहे हैं प्रेजेंटेशन उस वक आप थोड़ी सी कोत्मी डाल दें, माशालला हुमारा चिकन यकमी सूप तयार है, आप भी इसे बनाए और मुझे बताए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करना ना भुले, कमेंट्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, अल्ला आफिस